नमस्कार दोस्तों, good morning, good afternoon, good evening. स्वागत है आपका आपके इस चैनल में जिसका नाम है English with rohit. इस चैनल पर हम आपके लिए लाते हैं motivational, educational and English learning.
Good video.
Morning friends, आप देख रहे हैं English with rohit और आज हम सीखने वाले हैं Future indefinite tense. दोस्तों, Future indefinite tense इतना आसान है, इतना आसान है कि आप चुटकियों में सीख जाएंगे। तो ज्यादा आपका टाइम ना लेते हुए चलो शुरू करते हैं वीडियो को। Future indefinite tense, हर टेंस की एक पहचान होती है जिससे हम उसे पहचान लेते हैं, और हम हिंदी से इंग्लिश में सीख रहे हैं तो हमारी पहचान हम हिंदी में बताएंगे। ऐसा वाक्य जिस वाक्य के अंत में वर्ब के साथ, यहाँ पे लिखा हुआ है we plus, यानी कि वर्ब के साथ क्या ऐड रहता है, गा गे गी। जैसे कि मैं स्कूल जाऊंगा, वह स्कूल जाएगी, हम स्कूल जाएंगे। तो इन सेंटेंस के लास्ट में क्या आ रहा है, वह स्कूल जाएगा गा, हम स्कूल जाएंगे गे, और वह स्कूल जाएगी गी। तो इस तरह के सेंटेंस को हम Future indefinite कहते हैं। किसी भी सेंटेंस को बनाने से पहले टेंस में हमें उसका स्ट्रक्चर पता होना चाहिए। तो स्ट्रक्चर यहाँ पे ऑलरेडी लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। अगर हमारा सेंटेंस सिंपल है, यानी कि एफर्मेटिव है, पॉजिटिव है, तो हमारा स्ट्रक्चर रहेगा सब्जेक्ट प्लस will या शैल प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। अगर नेगेटिव है तो उसमें एक छोटा सा डिफरेंस आ जाता है कि हम उसमें थर्ड प्लेस पे नॉट लगा देते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अगर इंटेरोगेटिव सेंटेंस है तो आपकी हेल्पिंग वर्ब यानी कि will shall सबसे आगे लग जाता है, और अगर सेंटेंस नेगेटिव प्लस इंटेरोगेटिव है तो will shall पहले लगा के हम थर्ड प्लेस पे नॉट लगा देते हैं। तो देखा जाए तो अगर आपको एक स्ट्रक्चर याद है तो बाकी के अपने आप ही याद आ जाते हैं, क्योंकि पहले स्ट्रक्चर में केवल दूसरे स्ट्रक्चर में यह डिफरेंस है कि पहले स्ट्रक्चर और दूसरे स्ट्रक्चर में सिर्फ नॉट का डिफरेंस है, यानी कि आपको थर्ड प्लेस पे नॉट लगाना है, और तीसरे स्ट्रक्चर में will shall को सबसे पहले लगाना है। तो चलो सेंटेंस देखते हैं, एग्जांपल देखते हैं। मैं कल स्कूल जाऊंगा। इस सेंटेंस में सब्जेक्ट है आपका मैं, और जाऊंगा है आपकी वर्ब, और कल बचा आपका ऑब्जेक्ट। अगर हम स्ट्रक्चर के हिसाब से चलें तो सबसे पहले सब्जेक्ट लगाएंगे आई, उसके बाद विल और शैल में से हमने लिया शैल, और फिर ऑब्जेक्ट आया हमारा verb I go tomorrow, I shall go tomorrow. अब देखिए यहाँ पे आई और वी के साथ हम शैल लगाते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है, और he, she, it, you, they और कोई भी सब्जेक्ट हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, आप उसके साथ विल का प्रयोग करेंगे। लेकिन एक मॉडर्न इंग्लिश में थोड़ा सा पैटर्न चेंज हो चुका है। अगर आप स्पीकिंग की बात करें तो आप विल सबके साथ लगा सकते हैं, यानी कि I will go to school, you will go to school, he will go to school, किसी भी सब्जेक्ट के साथ आप विल का प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन रिटर्न में थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए कि आई वी के साथ शैल का प्रयोग करना चाहिए और अदर सब्जेक्ट के साथ विल का प्रयोग करना चाहिए। चलिए नेगेटिव सेंटेंस देखते हैं। कल हम पिकनिक पर नहीं जाएंगे। यहां पर सब्जेक्ट है हमारा हम, और जाएंगे है हमारी वर्ब, बाकी बचा हमारा ऑब्जेक्ट। तो कल हम पिकनिक पर नहीं जाएंगे। अगर स्ट्रक्चर देखें तो सबसे पहले हमने सब्जेक्ट लगाना है, we shall not go for picnic tomorrow, we shall not go for picnic tomorrow. Interrogative sentence, क्या वह कल स्कूल जाएगी। अब क्या जिस सेंटेंस में आ जाता है तो वो क्वेश्चन बन जाता है, और क्या वाले सेंटेंस में हम टेंस की हेल्पिंग वर्ब को सबसे पहले लगाते हैं। तो हमने विल सबसे पहले ले लिया, will she go to school, क्योंकि हमने कहा था कि आई और वी के साथ हमें शैल लगाना है, तो यहाँ पे हमारा सब्जेक्ट बदल गया, हमारा सब्जेक्ट हो गया शी, इसलिए हमने विल को लिया, will she go to school tomorrow. आप सेंटेंस को टुकड़े में बांट लीजिए, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ऑब्जेक्ट, तो ये बहुत ईजी हो जाएगा। हमने पुरानी वीडियो में बताया हुआ है, पहले एक वीडियो बनाई हुई है जिसमें सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट के बारे में बताया हुआ है। अगर आप सब्जेक्ट, वर्ब, ऑब्जेक्ट के हिसाब से चलेंगे तो बहुत आराम से सेंटेंस बन जाता है, कोई मुश्किल नहीं है। चलिए देखते हैं negative plus interrogative sentence. Will she not go to school, क्या मतलब हुआ इसका कि क्या वह स्कूल नहीं जाएगी, क्या वह कल स्कूल नहीं जाएगी। ठीक है, तो बिल्कुल आसान टेंस है। एक बार रिपीट कर लेते हैं हमने क्या सीखा। ऐसा सेंटेंस जिसके लास्ट में गा गे गी आएगा वर्ब के साथ, जाऊंगा, खाऊंगा, पीऊंगा आदि, वो आपका Future indefinite tense है। स्ट्रक्चर क्या है, subject plus will shall plus verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, यानी कि हमें सब्जेक्ट के बाद will shall का प्रयोग करना है, आई और वी के साथ शैल लगाना है, बाकी अदर सब्जेक्ट के साथ विल लगाना है। ठीक है, तो हमारा पहला सेंटेंस है मैं कल स्कूल जाऊंगा, I shall go to school tomorrow, या फिर यहाँ पर मैंने स्कूल नहीं लिखा है, चलिए कोई बात नहीं, मैं कल जाऊंगा, I shall go tomorrow. ठीक है, हम कल पिकनिक पर नहीं जाएंगे, we shall not go for picnic tomorrow. तुम कल पिकनिक पर नहीं जाओगे, you will not go for picnic tomorrow. तो it's very easy, I think आप समझ गए होंगे। Thank you. तो दोस्तों सब्सक्राइब करें, शेयर करें इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, ताकि वो भी इस वीडियो से फायदा उठा सकें, और नीचे कमेंट करके हमें जरूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी, ताकि हम और मेहनत करें और बेटर वीडियोस आपके लिए लाते रहें। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में नई एनर्जी और नए जोश के साथ। Thanks for watching, bye bye.